नय नय इजी और इंट्रेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मिस्स्री तॉमस कीचेन को आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही पॉपुलर इंडियान रेसिपी उसका नाम है राजमा चावल और राजमा बिर्यानी यह होगा बहुत ही सुपर क्वीक एंट डिलिशियस एकदम रेस्टूरेंस टाइम आज काल के समय में टाइम हमारे पास बहुत ही काम होते हैं तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस बिर्यानी को प्रेशर कुकर में बना जाए तो यह होगा प्रेशर कुकर में 15 मिनिट के को पसंद आए प्लीज रेसिपि के नीचे डियो के नीचे लाइक के बटन में क्लिक किजिए मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमिंट कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं राजमा पुलाओ और राजमा बिरियानी लेट स्टार्ट राजमा पोलाव और राजमा बिडियानी के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम बस्मती राइस इसको आधा घंटा पानी में मैं भीगो कर रखी थी बात में पानी इससे आठा लिया आप 15 मिनिट भी इसको भीगो कर रख सकते हैं लिया है एक कप राजमा और रेट किट्नी मिल्स इसको 6-7 घंटा ओवर नाइट भीगो कर रखी थी एंट बात में पेशर कुकर में 4 सीडी इसको लगा लिया आप देख सकते हैं राजमा एकदम बॉयल राजमा है लिया है दो प इसको 20 से काट कर लिया है दो लिया है तेज पात्ता थोड़े से साबुद गड़म मसाला इसके साथ मैं थोड़े से जैत्री लिया है एक टीस्पून लिया है जीरा एक टीस्पून लिया है हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून लिया है कश्मिरी रिट चिली पाउडर मैंनी 1 टीसपुन शुगर, इसको ना चाएँ न दे सकते हैं, लिआ है 1 टीसपुन और To Taste नमक, लिआ है 1 टबिसपुन राजमा मसाला, यह optional है, अगर आपके पास राजमा मसाला नहीं है, तो आप इसके बदले में 1 टीसपुन धनिया पाउडर, 1 टीसपुन जीरा पाउडर, और 2 ट तोड़ा का वाटर एक टोटाली ऑप्शनाल है प्रिशार कुकार में एक टेबल स्पुन ओईल एक टेबल स्पुन घी दे दिया आप चाहे तो ओईल एंड घी दोनों यूज कर सकते हैं एंड घी भी अनली यूज कर सकते हैं तेल घी हमारा गरम हो गया है अभी इसमें हम देंगे दो तेज पत्ता, ख़रे गरम मसाला, एक डारचीनी और दो छोटी लाइकी, जीरा जो खड़े गड़म मसाला मैंने दिखाया था वो मैंने थोड़े से मिक्सी में एक बार पेस्ट कर लिया है थोड़े से राफली इसको एक बार पेस्ट कर लिया है यह कुट कर लिया है यह कुटी हुए गड़म मसाला को दे दिया आप चाहे तो ऐसे ही साबूत यूज कर सकते हैं कुछ सेकिंद्स के लिए गड़ा मसाला को घुना ठाबी प्याज को दे दिया दे दिया हरी मिच को इसको थोड़े से प्राइ करना है गड़ा मसाला के साथ मैंने काली म्रिच भी एक किया था तो आप 8-10 काली म्रिच यूज करें दो मिनिक मैं प्याज को फ्राइ कर लिया आप देख सकते हैं प्याज के कालार थोड़े से चेंज हुआ है अभी दे देती हूं अध्रा पें लैसुन के पेस्ट मिला लेती हूं इसको इसके साथ रेती हूं तबाटको एक साथ इसको मिला लीजिए इसको 2-3 मिनिट भूनना है और धाकन को आप दे दीजिए और धाकन देकर इसको भूनें 3-4 मिनिट इसको मिडियान पेंपे गुनने के बाद मैं इसमें एट करूंगी राजमा को यह बॉल किया हुआ राजमा इसको मैंने एट कर लिया अब इसको मिक्स करना है राजमा को एट करने के बाद मैं इसमें हल्दी को दे दिया कश्मीली लेट्छीली पाउडर नमक थोड़े से नमक पहले दिया था राजमा बाइल करते वक्त तो इसलिए हिसाब से दीजिए और मिर्ची के हिसाब आप आपके पसंद के अनुसार कर सकते हैं जितना तीखा खना पसंद करें उसके हिसाब से लाल मिर्च और हरी मिर्च को कम ज़दा कर सकते हैं इसमें एट कर रही हूँ राजमा मसाला इसको आप मिस्स कीजिए अच्छे से इसको मिलाना है 2-3 मिनिट के बाद मैं ठक्कन को खोलती हूँ वाओ बहुत अच्छी खुश्बू निकल रहे है मैं आपको क्या बोलू बहुत ही अच्छी खुश्बू निकल रहे है अभी इसमें मैं दे देती हूँ राईस को ये पूरे राईस को इसमें एड कर दिया एंड इसको मिक्स करना है मैं स्पून को थोड़ी चेंज कर लेती हूँ तो विदा होंगे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये राइस को दे दिया एंड राइस देकर इसको एक मिनिट भूनना है मीडियम फ्लेम पे चाओल देकर 2-3 मिनिट इसको मिडियम फ्लेम पे गुनने के बाद मैं इसमें आट कर रही हूँ पानी को ये पानी और राजमा स्टॉक मैं आट कर रही हूँ आप चाहें तो राजमा स्टॉक ना उसकर की पानी भी उसकर सकते हैं आपकी मर्जी मैं राजमा स्टॉक को ना फेक कर इसको इसमें आट कर रही हूँ इसमें बहुत ही टेस्टी होगा एन हेल्दी भी होगा आप देख सकते हैं कितने बड़िया कलर उस उपर से हरा धनिया स्प्रेट कर देती हूँ ताकि दिखने में बहुत ही अच्छी लगे चट पट प्रिशार कुकर में ये राजमा बिरियानी एक तम रिस्टूरेंट स्टाइल बन जाएगा धापकन को देदेती हूँ और इसको मिडियान फ्लेम में सीटी आने तक छोड़ती हूँ मिडियान फ्लेम में दो सीटी आने के बाद मैं प्रिशार को करकर धाकन खोलती हूँ वाउ, what a nice smell आप देख सकते हैं कितना बड़िया ये देखिए पानी एकदम अबसर्प कर चुका है और उपर से बहुती अच्छी दिख रहा है बहुती अच्छी खुश्बू में निकल रहा है और आभी एक स्पून लेकर मैं इसको दिखा रहा हूँ कि चावल हमारा एकदम फ्लाफी है आप देख सकते हैं ये देखिए मैं कैमेरा को जूम करके दिखा रहा हूँ राजमा भी बग गया है और चावल भी एकदम खिले खिले है आप देख सकते हैं हर तरफ से एकदम नाइस और परफेक्ट राजमा बिरियानी हमारा बन चुका है राइस जो है एकदम फ्लाफी अभी हर तरफ से थोड़े थोड़े करके शुगर इसमें स्प्रेड कर देती हूँ यह ओप्शनल है आप ना चाहे ना भी दे सकते हैं पर थोड़े से शुगर हाप टीस्पून देने से इसके जो टेस्ट के बैलेंस एकदम बहुत ही अच्छी होंगे और उपर से थोड़े केवरा का पानी इसमें एड़ करते थी हूँ इससे भी बहुत ही अच्छी टेस्ट बढ़िया देगा अभी एक स्पून लेकर थोड़े से इसको हिलाना है प्रेशार कुकर जब ठंड हो जाए तब ही अउनली इसको खोले साबधनी से खोले आज का गर्मगड़ा सुपार टेस्टी डिलिशियास राजमा बिरियानी और राजमा कोलाव एक दम आपके सामने तयार है मैं इसको एक प्लेट लेकर आप देख सकते हैं चावल एक दम फ्लाफी एक प्लेट लेकर इसको रखती हूँ इसको सार्फ करती हूँ एक दम बिरि आप प्लीज को ट्राइ कीजिये मैं क्या बताओ बहुत ही आची खुश्मों निकल रहे हैं जब तक आप घर में ट्राइन करेंगे तब तक अंदाजा नहीं लगा सकते हैं कितना बढ़ आ कितना टेस्टी गवा है आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी राजमा बिरियानी और राजमा चावल जो भी कहे एकदम बनके तयार है तो आपने देखा कितना जल्दी सुपा टेस्टी और डिलिशियास राजमा विरियानी आपके सामने एकदम रिडी है इसको ज़रूर घर पे ट्राइ कीजिए और मुझे बताईए ये कैसे लगा अगर इस रेसिपी आपको पसंद आए प्लीज इस रेसिपी को लाइक कीजिए कॉमेट कीजिए शेर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ और प्लीज मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए तो फिर मुलाकत करते हैं ठैंक यू